अच्छाई जो होती है ना, वो लोगों तक अपने आप पहुंच ही जाती है, चाहे उसका कोई promotion करे या ना करे, चाहे एक फिल्म ऐसी बने जिसका बजट बहुत कम हो, मार्केटिंग के लायक भी बजट ना हो, लेकिन फिर भी अगर उसमें कंटेंट है तो फिर भी लोगों तक पहुंच ही जाएगी, इररिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि वो किसी भी इंडस्ट्री से आती है, इररिस्पेक्टिव ऑफ the fact उसमें कोई भी स्टार करे, इररिस्पेक्टिव ऑफ the fact कि उसका promotion हो या ना हो। तो जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ Daman the film की। मैंने फाइनली ये फिल्म देखी, आप लोगों के बहुत सारे रिक्वेस्ट आए और मैंने इस फिल्म के बारे में बहुत कुछ सुना, जिसके बाद मैं इस फिल्म को कल शाम का शो था, उस शो को मैं देखने गई और आज के वीडियो में फाइनली मैं आपसे इस फिल्म का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ और साथ साथ में बात करेंगे कुछ ऐसे फैक्ट्स के बारे में जो शायद अभी तक आप जानते नहीं हैं और जिनको सुनने के बाद आपके गूज बम्स हो जाएंगे ये वीडियो देखते देखते ही। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और अगर अभी तक मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लीजिए। तो Daman, यार जब मैंने इस फिल्म के बारे में सिर्फ ट्रेलर देखा था, सिर्फ सुना था, मुझे नहीं पता था कि इस फिल्म में ऐसा कुछ कंटेंट होगा जिसको देखने के बाद मैं इतनी ज़्यादा मूव्ड हो जाऊंगी। सच में कांतारा जिस लाइंस पर थी ना, जिन लाइंस पर कांतारा थी, सब लोग ये बात कर रहे हैं। पहले मुझे लग रहा था ऐसा क्यों कर रहे हैं कि कांतारा से कंपेयर कर रहे हैं, लेकिन सच में सच में ये आपको फिल्म अंदर से ना पूरा हिला के रख देगी, सच में हिला के रख देगी, क्योंकि इस फिल्म में कुछ ऐसी चीज़ें दिखाई गई हैं हमारी सोसाइटी में जो हुई हैं, हमारे लोगों के साथ जो हुई हैं। और उसके बाद डॉक्टर ने जो डॉक्टर सिद्धार्थ मोहंती का किरदार प्ले किया है और सच में जो डॉक्टर थे, डॉक्टर ओमकार होता, उनको उनसे इंस्पायर्ड है और उन्हीं की कहानी है ये सारी। यार मैं सोचती हूँ कि सच में कैसा रहा होगा, कितना मुश्किल रहा होगा उनके लिए, फिर भी उनका डेडिकेशन कि उन्होंने थाउजेंड्स ऑफ लाइव्स सेव की मलेरिया जैसी बीमारी से। मलेरिया आज के टाइम में एक ऐसी बीमारी हमको लगती है जैसे सर्दी खांसी ज़ुकाम, दवाई मिल गई और सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन ट्राइबल एरियाज़ में ऐसा नहीं होता है। ट्राइबल एरियाज़ में बहुत छोटी छोटी सुविधाएं जैसे कि केमिस्ट शॉप, जैसे कि एक छोटी सी डिस्पेंसरी भी होना बहुत बड़ी बात होती है। और यही चीज़ें इस फिल्म में आपको दिखाई गई हैं। आपको सीरियसली गूज बम्प्स के साथ रोना आएगा। कुछ ऐसे कुछ ऐसे सीन्स हैं जिनको देखकर आप इतने ज़्यादा इमोशनल हो जाएंगे कि आप खुद को रोक नहीं पाएंगे। मैं अपनी बात करती हूँ, सबसे पहले तो मैं आपको इसके स्क्रीन्स के बारे में बता देती हूँ। बहुत ही कम स्क्रीन्स मिली इसको। इलेवेंथ ऑफ नवंबर को ये फिल्म रिलीज़ हुई। पहले सिर्फ Odisha में ये फिल्म रिलीज़ हुई थी फोर्थ ऑफ नवंबर को, वहीं से इसने अपनी कॉस्टिंग रिकवर कर ली थी, मैंने आपको बताया था। ये बहुत ही कम बजट पे बनी है, 95 लैक्स के बजट पे बनी है और ये अभी तक अपना सारा का सारा बजट रिकवर कर चुकी है। तो जब वहाँ पे इसको बहुत ही धमाकेदार रिस्पांस मिला तो वहाँ के लोगों ने थोड़ा शोर मचाया, थोड़ी बात की डिस्ट्रीब्यूटर्स से, थोड़ा अपना मैसेज पहुँचाया और इसको पैन इंडिया रिलीज़ करवाया। और यहाँ पर मेरे घर के एरिया के आसपास बहुत कम स्क्रीन्स, लिमिटेड स्क्रीन्स मिली, लेकिन trust me they were housefull और लोग ना सीरियसली खड़े होकर दो दो बार, तीन तीन बार तालियां बजा रहे थे। I was so happy. मैंने खुद इस फिल्म को अप्रिशिएट करने के लिए इसके डायरेक्टर, इसके राइटर, इसके एक्टर Babushaan Mohanty, इनके बारे में बात करूंगी मैं इस वीडियो में, सब चीज़ों के बारे में बात करूंगी। पहले मैं अपना ग्रैटिट्यूड एक्सप्रेस करना चाहती हूँ कि यार ऐसी फिल्म हमारे सामने ला के रखी यार Ollywood ने, Odia सिनेमा ने, Odia फिल्म इंडस्ट्री ने।
तो ज़रूर ज़रूर जाकर इस फिल्म को देखना है। सबसे पहले तो ये रिकमेंडेशन सुन लीजिए और उसके बाद अब हम इस फिल्म के बारे में बात करते हैं। तो Babushaan Mohanty ने कैरेक्टर प्ले किया है एज डॉक्टर सिद्धार्थ मोहंती, जो कि इंस्पायर्ड है डॉक्टर, डॉक्टर ओमकार होता से। अब सुनिए कहानी। ये जो कहानी है बेसिकली, ये जैसे मैंने आपको बताया 2015 से 2018 में जो उन्होंने अपनी सर्व किया था अपने देश को, अपनी कंट्री को, अपने लोगों को, उसके बारे में है। लेकिन जो उनको चैलेंजेस आए, एक 151 villages is not a simple thing, और उसमें भी बेसिक चीज़ें, बेसिक जो सुविधाएं होती हैं वो नहीं थी उनके पास, लेकिन उनका पैशन इतना था, इतना था कि उन्होंने कहीं पर भी गिव अप नहीं किया। तो कहानी कुछ इस तरह है कि डॉक्टर सिद्धार्थ मोहंती की पोस्टिंग होती है जनबाई पीएचसी में, जहां पर मलकानगिरी का ये एक एरिया है, जहां पर 151 विलेजेस थे। वो ट्राइबल एरिया था, बिल्कुल रूरल एरिया था, वो चाहते भी नहीं थे वहाँ पर आना, लेकिन जब उन्होंने देखी वहाँ की हालत और मच्छर, मच्छरों के चलते जो मलेरिया, लोग मलेरिया से मर रहे थे, वो जब उन्होंने देखा तो उनका पूरा पर्सपेक्टिव चेंज हुआ और उन्होंने ये फैसला किया कि वो इस सिचुएशन को बदल के दिखाएंगे। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि एक वो अकेले थे उस वक्त, उनके साथ कोई ऐसी टीम्स नहीं थी डॉक्टर्स की, कोई ऐसे बड़े-बड़े उनके पास, अ, कोई इक्विपमेंट्स नहीं थे, कोई एम्बुलेंसेज नहीं थी, कुछ भी नहीं था, सिर्फ एक जज्बा था। आप देख सकते हैं पोस्टर में भी जिस तरीके से वो एक कॉट बनाकर एक प्रेग्नेंट वुमन को लेकर के जा रहे हैं, ये सच की कहानी है। उन्होंने 10 किलोमीटर्स तक एक प्रेग्नेंट लेडी को हॉस्पिटल पहुंचाने के लिए ये किया, सच में किया। Can you even imagine? और मैं आपको बता दूं इस फिल्म का नाम Daman क्यों है। बहुत मेरे दिमाग में भी सवाल आया था कि इस फिल्म का नाम Daman क्यों है, तो मैं आपको एक छोटा सा, अ, एक्सप्लेनेशन दे देती हूँ। डी स्टैंड्स फॉर दुर्गम, ए स्टैंड्स फॉर अंचलरे, दुर्गम अंचलरे, अ, मलेरिया निराकरण, ये इसका फुल फॉर्म है। The the D A M A M A is one word, M A N, Daman, which really means malaria control in inaccessible areas. Truly amazing हुआ ना कुछ सुन के गूज बम्स हुए ना सच में जब मैंने इसके बारे में और पढ़ा और जाना, तो ये इसका, अ, एक्चुअल मीनिंग था। और मैं आपको बता देती हूँ कि जैसे कि ये फिल्म अभी तक सिर्फ ninety five, ninety five crore, ninety five lakhs के बजट पे बनी थी और अभी तक इसका जो कलेक्शन है टोटल वो 2.62 करोड़ आ चुका है। अभी हमने दिल्ली बेल्ट से या, अ, नॉर्थ बेल्ट से अभी तक हमारे पास फिगर्स नहीं आई हैं, तो उनके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन मैं आपको इतना बता रही हूँ, आज के शोज़, कल के शोज़, जितने भी शोज़ आप देखेंगे हाउसफुल दिखेंगे, चाहे आप दिल्ली में देखें, चाहे गुड़गांव में देखें, चाहे मुंबई में देखें, कहीं पर भी देखेंगे इसके शोज़ आपको फास्ट फिलिंग या हाउसफुल दिखेंगे। मुझे भी टिकट्स बहुत मुश्किल से मिली थी। So do not miss this film यार। और अब बात कर लेते हैं इस फिल्म के lead actor the Babushaan Mohanty sir के बारे में। ये इनकी स्क्रीन प्रेजेंस ही एक तो इतनी स्ट्रांग है, जब आप इनको स्क्रीन पे देखते हैं आपको लगता है कि कोई ढंग का एक्टर खड़ा हुआ है। और मैं आपको बता दूं कि इनकी डायलॉग डिलीवरी, इनका पैशन, मतलब घोट के पी लिया है इन्होंने अपने कैरेक्टर को, सिद्धार्थ मोहंती के कैरेक्टर को। सच में लग रहा था कहीं कहीं पर तो कि ये सच में रो रहे हैं और इनके साथ हम रो रहे हैं सच में। एक तो जो वो वाला सीन था इंटरवल वाला, जहाँ पर जो आप पोस्टर में भी देख रहे हैं वो सीन, और उसके बाद जो क्लाइमैक्स सीन था और जब उनको रिस्पेक्ट मिली, खड़े होकर खड़े होकर तालियां बजाई हैं मैंने, सीरियसली। आप भी यही करेंगे, आपको इतना प्राउड फील कराएंगे ना ये सच में इतना प्राउड फील कराएंगे कि कितना कुछ इन्होंने, कितनी परेशानियों को झेलते हुए, कितना कुछ झेलते हुए अपना अपना जो पैशन था ना उसको उसको कम नहीं किया और लोगों की इतनी मदद की। Babushaan Mohanty sir, seriously you are a gem, gem of an actor, gem of an actor. Film के राइटर्स और डायरेक्टर्स हैं देवी प्रसाद मौर्य, देवी प्रसाद लेनका एंड विशाल मौर्य। ये दोनों ही इसके डायरेक्टर्स भी हैं और राइटर्स भी हैं। और आप हिल जाओगे सिनेमाटोग्राफी देख के, इतने कम बजट में इतना भी पॉसिबल है। येस, कैमरा वर्क थोड़ा बहुत कह सकते हैं कि आपको कॉम्पनसेटेड लग सकता है, but you can see the budget also यार। बजट भी तो आप देखो कि कितना ज़्यादा लिमिटेड बजट है, उसके बावजूद इतना अच्छा कॉन्टेंट पे वो लोग ध्यान दे रहे हैं। ये होता है सिनेमा, सीरियसली ये होता है सिनेमा। इसको हैट्स ऑफ है। आपको देखकर artistically artistically it is such a wonderful film, such a one. एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि लैंग्वेज भी इतनी मुश्किल नहीं है समझनी, हिंदी जैसी सी लैंग्वेज लग रही थी मुझे, वैसे इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ देखी मैंने। So I am so full of emotions, I am so happy for this cinema and I wish, I pray ये जंगल में आग की तरह फैलती जा रही है, सच में ये बहुत जल्दी लोगों में पॉपुलर होती जा रही है फिल्म। तो इस फिल्म को ज़रूर देखना, इस फिल्म को खूब सारा प्यार देना and tell me if you have watch this film, आपका क्या रिव्यू रहा, आपको कैसी लगी ये film. If you like this video, give it a thumbs up, don't forget to share it and don't forget to subscribe to my channel, which is called StorifyingShit.